Hello friends, welcome to my channel top personalities. हमारे देश के धन ऐश्वर्य को हथियाने के लिए असंख्य विदेशी ताकतों ने भारत भूमि की ओर आंख उठाकर देखने की हिम्मत की। कई विदेशी शासक यहाँ पैर जमाने में कामयाब भी रहे। हमारी माटी पर जन्मे सैकड़ों वीर सपूतों ने इन विदेशी ताकतों को बराबर की टक्कर दी। इतिहास में ऐसे असंख्य राजा रजवाड़े हुए हैं जिन्होंने विदेशी ताकतों को नाको चने चबवा दिए। राजा रजवाड़ों की वीरता की कहानियां तो हम बार बार लगातार सुनते हैं, लेकिन सच तो ये है कि हमारे यहाँ की रानियां, राजकुमारियां वीरता और शौर्य दिखाने में, भारत भूमि को बचाने में कभी पीछे नहीं हटी। फिर चाहे वो दक्षिण की रानी वेलु नचियार हो, रानी अबक्का हो या अंग्रेज़ों से लोहा लेने वाली मर्दानी झांसी की रानी। दुख की बात है कि भारत के वीरों के बारे में जितनी जानकारियां हमारे पास हैं, उतनी वीरांगनाओं के बारे में नहीं है। राजा रजवाड़ों की कहानियों, वीरता के गुणगान तो हम गाते रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वीरांगनाओं की गाथाएं गाने में हम कुछ कदम पीछे रह गए। बेहद ज़रूरी है कि हम अपनी वीरांगनाओं के बारे में सुने और जानें। इसी श्रृंखला में आज हम बात करेंगे गुजरात की रानी नायकी देवी को। मुस्लिम शासक मोहम्मद गोरी ने 1175 ईस्वी में 1206 ईस्वी के बीच भारत पर कई बार हमला किया। मोहम्मद गोरी ने 1175 ईस्वी में मुल्तान, ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में पंजाब और 1180 में पेशावर, ग्यारह सौ पचासी में सियालकोट पर हमला कर दिया था और उस पर कब्जा किया। पृथ्वीराज चौहान को तराइन के दूसरे युद्ध में हराकर मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की नींव रखी। क्या आप जानते हैं कि मोहम्मद गोरी ने भारत में प्रवेश के लिए सबसे पहले गुजरात को क्यों चुना था? अपनी इन जीतों से चौदह साल पहले ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में मोहम्मद गोरी अपने मंसूबों को कामयाब करने के लिए गुजरात के जरिए भारत में घुसने की कोशिश में था। एक रानी ने ढाल बनकर भारत की भूमि की रक्षा की थी। वो रानी थी गुजरात की नायकी देवी। गौरतलब है कि रानी नायकी देवी कैसी दिखती थी, आज हम वो भी नहीं जानते और न ही उनकी वीरता के बारे में ज़्यादा जानकारी है। रानी नायकी देवी कदम्ब शासक महामंडलेश्वर परमादि की पुत्री थी। अस्त्र शस्त्र चलाने में घुड़सवारी, तीरंदाजी, युद्ध कौशल जैसी कई गुणों में नायकी देवी निपुण थी। उनका विवाह गुजरात के सोलंकी राजा, इन्हें चालुक्य भी कहा जाता है, अजयपाल से हुआ था। राजा अजयपाल अधिक समय तक राज नहीं कर पाए और राजा बनने के चार वर्ष बाद ही उनका देहांत हो गया। नायकी देवी और राजा अजयपाल के पुत्र मूलराज द्वितीय गद्दी पर बैठाए गए और रानी नायकी देवी राजमाता के रूप में राज्य का राजकाज देखती थी।
मोहम्मद गोरी ने वो कर दिखाया था जो बड़े बड़े योद्धा नहीं कर सके थे। उसने भारत के अंदर पैर जमाने शुरू कर दिए थे। मुल्तान जीतने के बाद उसकी नज़र राजपुताना और गुजरात पर पड़ी। मोहम्मद गोरी के निशाने पर था गुजरात का अनहिलवाड़ पाटन। अनहिलवाड़ पाटन चालुक्य वंश की राजधानी थी। अमेरिकी इतिहासकार टेर्टियस चांडलर का मानना है कि ये शहर 1000 ईस्वी में दुनिया का दसवां सबसे बड़ा शहर था और यहाँ एक लाख से ज़्यादा लोग रहते थे। जब गोरी ने अनहिलवाड़ पाटन पर आक्रमण किया था, तब यहाँ की बागडोर मूलराज द्वितीय के हाथों में थी। गोरी को लगा कि एक औरत और एक बच्चा उसका क्या बिगाड़ लेंगे और जल्द ही उसके ये गलतफहमी दूर हो गई थी। मोहम्मद गोरी के आक्रमण करने की तैयारियों के बारे में सुनकर रानी नायकी देवी ने भी युद्ध की तैयारियाँ शुरू कर दी। उन्होंने गोरी की सेना का मुँह तोड़ जवाब देने के लिए सेना तैयार की। इसके अलावा उन्होंने पृथ्वीराज चौहान समेत आसपास के राजाओं से भी मदद मांगी। गौरतलब है कि उन्हें नदुल के चाहमान वंश, जालोर के चाहमान वंश और अर्बुदा के परमार के अलावा किसी की भी मदद नहीं मिली। रानी नायकी को ये समझ में आ गया था कि मोहम्मद गोरी को हराने के लिए उनकी तैयारियाँ काफ़ी नहीं थी। नायकी देवी ने युद्ध की ऐसी रणनीति बनाई जिससे उनकी सेना को फ़ायदा हो। उन्होंने आज के माउंट आबू की तलहटी पर स्थित गदरघट्टा के उबड़ खाबड़ इलाके को युद्ध के क्षेत्र के रूप में चुना। ये कसारादा गाँव के पास का क्षेत्र था। आज के राजस्थान के सिरोही ज़िले में ये जगह स्थित है। जब गोरी की सेना कसारादा पहुँची, तब रानी नायकी देवी अपने बेटे को लेकर रणभूमि में उतरी। रानी नायकी देवी और मोहम्मद गोरी के बीच हुए इस युद्ध को कसारादा का युद्ध कहते हैं। चालुक्य की सेना ने विदेशी आक्रमणकारियों को रौंद दिया। मोहम्मद गोरी को कुछ अंगरक्षकों के साथ युद्धभूमि छोड़कर भागना पड़ा। उसका घमंड चूर चूर हो गया था और उसने फिर कभी गुजरात की ओर देखने तक की हिम्मत नहीं की। इस युद्ध के अगले ही साल उसने पंजाब के ज़रिए भारत में घुसने की कोशिश की और सफल भी हो गया। सोलंकी राजा की राज्यसभा के कवि गुजराती कवि सोमेश्वर ने अपने काम में नायकी देवी के बेटे मूलराज के बारे में लिखा है कि राजा की सेना ने मोहम्मद गोरी की सेना को परास्त किया। चौदहवीं शताब्दी के जैन विद्वान मेरुतुंग ने प्रबंध चिंतामणि में नायकी देवी मूल राजा द्वितीय की माता का उल्लेख किया है। मेरुतुंग ने लिखा कि रानी नायकी देवी ने माउंट आबू के पास गदरघट्टा में मलेच्छ राजा को हराया।
मोहम्मद गौरी की हार का जिक्र तेरहवीं शताब्दी के फारसी लेखक मिन्हाज उल सिराज के लेखों में भी इस युद्ध का उल्लेख मिलता है। बता दें कि रानी नायकी ने वो कर दिखाया जो एक से एक वीर राजा न कर सके। दुख की बात है कि इसके बावजूद उनके बारे में बेहद कम जानकारी उपलब्ध है। उस दौर के कई लेखकों ने इस युद्ध का जिक्र किया है, लेकिन रानी नायकी को इतिहास में वो जगह नहीं मिली जो वो पाने की हकदार थी। ऐसी महान वीरांगना को भारतवर्ष सदा सर्वदा याद करता रहेगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए खुश रहे। Thanks to all, thanks for watching, bye, take care.